तो मैं harshita और आप देख रहे हैं twins my world care. जैसा कि अभी आपने थंबनेल तो देख ही लिया है कि थंबनेल में मैंने क्या क्या लिखा है। ये जो मेरा चैनल है twins my world care, उसमें मैं आपकी daily day to day life में जितनी भी प्रॉब्लम है सबको सॉल्व करने के लिए कुछ videos बनाती हूँ। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखा करिए। साथ ही साथ जो मेरे अदर भी videos हैं उनको भी देखिए, तभी आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि daily to day to day life में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप हाउस वाइफ हैं या अगर आप मेल हैं तो सबके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो आज स्पेशली लेडीज़ के लिए ये वीडियो बना रही हूँ कि सास और बहू का रिश्ता कैसा हो। इनफैक्ट सास और बहू के रिश्ते में बहुत ज़्यादा जोक्स बन गए हैं। एक ऐसा रिश्ता है जिसमें हमेशा से कोई अगर अच्छी भी सास होगी या कोई अच्छी भी बहू होगी, फिर भी लोग ये मान के चलते हैं कि इनके बीच में लड़ाइयाँ होंगी ही होंगी। तो आखिर इस रिश्ते की सच्चाई क्या है, इस रिश्ते की इतनी बुनियाद इतनी कमज़ोर क्यों होती है, तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। आपके डे टू डे लाइफ में बहुत सारी जो प्रॉब्लम आती हैं सबको मैं यूं ही सॉल्व करने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए। मेरे ख्याल से जितनी भी लेडीज़ ये वीडियो देख रही हैं वो अपनी सास से कहीं ना कहीं दुखी हैं या परेशान हैं। सास और बहू का रिश्ता कैसा होना चाहिए, हमेशा अगर मैं पॉजिटिव ही बात करूं तो ये भी करना गलत होगा, because day to day life में हमारे साथ पॉजिटिव भावना तो आती ही आती हैं, लेकिन कुछ निगेटिव भी बातें आती हैं कि हाँ ये सब तो कहने सुनने की बातें हैं, अगर मैं पाँच दस मिनट की वीडियो देखूंगी तो हमें लगेगा कि हाँ हाँ ठीक है, बहुत प्यार आएगा, लेकिन फिर से उनका रवैया ऐसा हो जाता है तो हम लोग भी क्या करें, हमें भी गुस्सा आता है। तो ये नॉर्मल सी बात है यार, किसी के प्रति किसी के मन में गुस्सा आना एक नॉर्मल सी बात है, क्योंकि चीज़ें अगर हमारे हिसाब से नहीं होती हैं, चाहे वो बहू हो या सास हो, तो उनको गुस्सा आएगा ही और सामने वाले को उसका प्रभाव ज़रूर दिखेगा, चाहे आप चीज़ों को बोलिए या नहीं बोलिए। कई बार तो चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपके एक्शंस ही आपको बता देते हैं कि आप उनसे कितनी ज़्यादा आप उसको डिसलाइक करते हैं या फिर, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं मन में। अगर मैं सिर्फ पॉजिटिव बात करूंगी तो ये वीडियो स्किप हो जाएगी। तो फैक्ट के ऊपर बात करते हैं कि ये रिश्ता इतना ज़्यादा खटपट सा क्यों होता है। एक स्टार्टिंग से एक बात सोची कि कोई महिला अपने घर को चला रही है, जैसे कि आपकी मान लीजिए कि हस्बैंड है, आप वाइफ हैं, आपके बच्चे हैं, तो आप अपने घर को बहुत अच्छे से चला रही हैं। अब तक इतने साल हो गए शादी को, फिर धीरे धीरे करके आपका बेटा बड़ा होता है, आपका बेटा बड़ा होता है, उसके बाद आपके हिसाब से चीज़ें नहीं चलती हैं। जो बहू आती हैं वो चाहेगी कि थोड़ा अपने हिसाब से चलाऊं, थोड़ा अपने हिसाब से सामान को रखूं, थोड़ा कुछ और चेंजेस करूं किचन में कुछ। तो एक क्या मेंटलिटी देखिए क्या रहती है कि हम लोग जब हम लोग इतने सालों से कोई चीज़ करते आ रहे होते हैं तो हम लोग ये सोचते हैं कि ये मेरे हिसाब से ही होनी चाहिए, क्योंकि ये घर मेरा है, ये किचन मेरा है। लेकिन जो नई बहू आती है वो सोचती है कि घर अब मेरा भी है तो मैं इसमें चेंजेस करने की हकदार हूँ, मुझे भी अपने पसंद की चेंजेस करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर मैं सास पॉइंट ऑफ व्यू से ये सोचूं तो उनको ये चीज़ें बहुत बुरी लगेगी। उनको ऐसा लगेगा कि देखो कल की आई हुई लड़की ये सारे चेंजेस कर रही हैं, क्या इतने सालों से मैंने अपने परिवार की देखभाल नहीं की, क्या अपने पति को और बच्चों को अच्छे से खाना नहीं खिलाया, जो आज ये फास्ट फूड खिला रही है या आज ये डाइट फूड खिला रही है। तो अब देखिए उनका परसेप्शन क्या है, ये सारी जो चीज़ें हैं वो बहू को लग जाएंगी। बहू को ऐसा लगेगा कि अरे मैं तो अच्छे के लिए ही बोल रही हूँ कि आप लोग डाइट फूड खाइए, और ये माँ है जो पराठे पे पराठे बनाती हैं, वो भी घी पे घी चुपड़ के। माँ ये सोचेंगी कि देखिए मैं इतने सालों से मैंने यही चीज़ें बनाई, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, तो आगे जाके क्या होगी। उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बात सही है। लेकिन जो बहू होती हैं वो ऐसा सोचती हैं कि अब तक जो हुआ सो हुआ, अगर डाइट फूड नहीं किया गया या फिर अगर डाइट में चेंजेस नहीं किए गए तो मे बी आने वाली जो प्रॉब्लम है उनसे कैसे बचेंगे या फिर उनसे कैसे आप सामना करेंगे। तो दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू अलग हैं, उनके भी पॉइंट ऑफ व्यू अलग हैं। अगर मैं बहू के एंगल से ये सोचूंगी तो मुझे भी ऐसा लगेगा कि कोई चीज़ें अच्छी नहीं हैं या किसी चीज़ को सुधार की ज़रूरत है तो मैं उसमें सुधार करूं, मैं उसमें कुछ इन्हेंसमेंट करूं। तो ये दोनों ही पलड़ों में अगर बात अगर आप बहू के नज़र से सोचिएगा तो भाई चीज़ें सही हैं, अगर सास के नज़र से देखिएगा तो ये भी चीज़ें सही हैं। लेकिन अब किया तो किया क्या जाए, तो उसके लिए एक सिंपल सा रास्ता है कि आपसी अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपसी अंडरस्टैंडिंग यानी कि जैसे कि अब तक आप अगर आलू के पराठे बना रही हैं, सत्तू के पराठे बना रही हैं तो बनाइए, लेकिन डाइट फूड को ही इतना इंपॉर्टेंस ज़रूर दीजिए। ये भी सोचिए कि जो लड़की है, जो मेरी बहू है, वो भी इस घर की नई सदस्य है, उसका भी उतना ही हक बनता है जितना आपके पति का और आपके बेटे का बनता है। तो आप इस चीज़ को थोड़ा क्लियर कट होके समझिए कि हाँ चीज़ें किस तरह से जा रही हैं। देखिए ऑब्वियस सी बात है कि थोड़ा मोड़ा खटपट खटपट तो लगेगी ही, लेकिन ये भी आपको सोचने की ज़रूरत है कि जो इंसान, बहू को मैं समझा रही हूँ कि जो इंसान इतने सालों से घर को मैनेज करके आई हैं तो उनके भी एक्सपीरियंसेस बहुत ज़्यादा होंगे कि इनको क्या चीज़ें पसंद है, कि इनको क्या चीज़ें पसंद है, सबको उनको लगेगा। तो ये सारी चीज़ों का आप भी ध्यान रखिए कि माँ जो बोल रही हैं उनको अपने एक्सपीरियंस के आधार पे सब चीज़ों का आइडिया है, तो आप माँ की भी कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखिए। डाइट फूड उतना ही ज़रूरी है जितना कि मैनेज कर पाया जाए। अगर मैनेज नहीं होता है, उसकी वजह से खटपट होती है, तो कुछ बीच का रास्ता निकालिए। लाइक अगर आप जैसे सातों दिन है उसमें पाँच दिन आप पूरे डाइट में रहिए, दो दिन ऐसी होगी कुछ अच्छा आपके पसंद से, कुछ माँ के पसंद से, कुछ ऐसी फूड्स बनने चाहिए, कुछ ऐसे फेस्टिवल पे आप बना सकते हैं, कुछ आपके पसंद पे। तो देखिए कुछ अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग रहेगी तो दोनों में काफ़ी समझदारी रहेगी तो ये आपसी प्यार बना रहेगा, अगर समझदारी नहीं रहेगी तो काफ़ी दिक्कतें हो सकती हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी बोलना चाहूँगी कि जो मदर इन लॉ है उनको समझने की ये ज़रूरत है कि कुछ चेंजेस, देखिए लाइफ में चेंजेस होना तो ऑब्वियस ही बात है कि ज़रूरी ही है, तो अगर नई बहू कुछ चेंजेस कर भी रही हैं तो उनको ये चीज़ें समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपने डाइट का ख्याल नहीं रखा तो मे बी आपके आने वाले जो फ्यूचर जो टाइम हो सकता है उसमें आपको हेल्थ की दिक्कत हो सकती है। तो कुछ आप भी समझने की कोशिश करिए कि इस उम्र में आते आते आपको प्रॉपर डाइट का लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो भी हेल्दी डाइट जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फैटी नहीं हो, इनफैक्ट आपके लिए काफ़ी अच्छी हो। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी बोलना चाहती हूँ कि एक दूसरे का सम्मान ज़रूर करें। जो सास हैं वो ये ज़रूर समझे कि अपने घर पे, अपने घर के सुखों को छोड़ के वो यहाँ पर आई है। जो लड़की किचन में नहीं जाती थी, जो लड़की का घर का काम नहीं करती थी, उसको ये सारी चीज़ें करनी पड़ रही है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप उनको सपोर्ट करें। क्योंकि देखिए हमें कुछ बड़ी चीज़ें नहीं चाहिए होती हैं, सिर्फ छोटी-छोटी एफर्ट से ही हमें पता चलता है कि आपके अंदर क्या है, आपके अंदर कितनी ममता है या आपके अंदर कितनी दयालुपन है। एक छोटी सी ही बात है, अगर जैसे कि मान लीजिए कि बहू ने पूछा कि आपको क्या चाहिए, आपको खाने खाने में आपको क्या चाहिए, रोटी खाना पसंद करोगे या पराठे खाना पसंद करोगे, तो सबने अगर पराठे बोले होते तो पराठा हल्का सा डिफ़िकल्ट होता है, मतलब हल्का सा, तो आप बहू के आराम के लिए आप बोल सकते हो कि नहीं रोटी ही बनने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आपके छोटे-छोटे से एफर्ट से ही आपको फीलिंग का पता चलता है कि वो इंसान आपकी तरफ क्या फीलिंग रखते हैं। तो आप ये सब उनके जो पॉजिटिव पॉइंट्स है उसको ज़रूर ध्यान दीजिए। बहू जो है उनकी पॉजिटिव बात को ज़रूर देखिए, और जो सास हैं, आप बहू की मैं बात कर रही हूँ कि जो सास हैं उनकी भी पॉजिटिव बात को ज़रूर ध्यान दीजिए कि उनके normal day to day life में आपके लिए उन्होंने क्या-क्या अच्छा किया है। अगर आपने उनके पॉजिटिव साइड को देखना शुरू कर दिया एक दूसरे के, तो डेफिनेटली बहुत सारी प्रॉब्लम तो यूं ही निकल जाती है, आपको निगेटिव चीज़ों के ऊपर इतना ध्यान नहीं जाएगा। बहू को भी ये समझना चाहिए कि जिस तरह से शादी के पहले उनकी माँ अगर किसी गलती होने पे उनको डांटती हैं या समझाती हैं, लाइकवाइज अगर हस्बैंड की भी जो माँ है, जो सासू माँ है, अगर वो उन्हें कुछ समझाती हैं, कुछ बुरा होने से अगर बचाती हैं कि आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है, तो आप उनकी भी बातों को उतना ही सीरियसली लीजिए, उनकी भी बातों का उतना ही तवज्जो दीजिए जिस तरह से आप अपनी माँ का देती हैं। तो ये है कंप्लीट आपको एक मैंने एक छोटी सी बस हिंट दी है कि आप लोग किसी की पॉजिटिव चीज़ को कैसे देख सकते हैं। बाकी मर्जी तो आपकी ही है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि सास के भी कुछ रवैये ऐसे होते हैं जिसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं, और बहू के भी कुछ रवैये ऐसे होते हैं जिसकी वजह से दिक्कतें आती हैं। लेकिन आपको ये डिसाइड करना है कि आपको घर में सुख शांति चाहिए तो उनके पॉजिटिव साइड्स को देखना मत भूलिए। और यही बात मैं दोनों को बोलूँगी कि अगर बहू भी घर में सुख शांति चाहती हैं तो उनके भी पॉजिटिव पॉइंट्स को देखना मत भूलिए। बाकी आपकी मर्ज़ी, आपकी लाइफ है, आप किस तरह से लीड करना चाहती हैं, हैप्पीली लीड करना चाहती हैं या फिर पूरे टाइम घर में परेशानी का माहौल देखना चाहती हैं, चॉइस इज़ योर्स। तो बस इसी कामना के साथ कि आपके रिश्ते ज़रूर सुधर जाएं, इस video को एंड करती हूँ। video पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और साथ ही साथ अगर आपने मेरा channel subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। Thank you so much for watching twins my world care.